Hello friends, welcome back to my channel your education guide. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास कोई LIC पॉलिसी है और आप उसे बीच में ही ख़त्म करना चाहते हैं, यानी कि सरेंडर करना चाहते हैं, तो उसका प्रोसीजर क्या होगा? क्या मैच्योरिटी से पहले एलआईसी को सरेंडर किया जा सकता है या फिर नहीं? जानेंगे इसके नियम के बारे में। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए और वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने भी एलआईसी की पॉलिसी खरीदी है या फिर आप अपनी पॉलिसी सरेंडर करना चाहते हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आप ही के लिए है। कई लोग भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एलआईसी के फ़ायदे और उसकी फीचर को जाने बिना ही बीमा खरीद लेते हैं, लेकिन काफ़ी बाद में पता चलता है कि LIC पॉलिसी उनके किसी काम की नहीं है और फिर वो उसे बीच में ही ख़त्म करने की बात सोचते हैं। पर इसका एक ही हल होता है, ऐसी LIC पॉलिसी को सरेंडर कर देना। तो जानते हैं उसके नियम क्या होंगे। तो चलिए नियम की बात करते हैं। तो एलआईसी देश की सबसे बड़ी और सरकारी इंश्योरेंस कंपनी है। एलआईसी अपने ग्राहकों को पॉलिसी सरेंडर करने की भी सुविधा मुहैया कराती है। अगर आप मैच्योरिटी से पहले सरेंडर करते हैं तो इसकी वैल्यू कम हो जाती है। तीन साल से पहले अगर आप इस पॉलिसी को सरेंडर करते हैं तो कोई वैल्यू नहीं दी जाती। इसके लिए तीन सालों तक प्रीमियम का भुगतान कर दिया जाता है। इसके बाद ही आप सरेंडर कर सकते हैं। तो इसके लिए दो तरीके हैं, तो चलिए जानते हैं वो दो तरीके कौन से हैं जिसके जरिए आप एलआईसी की पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। पहला तो है गारंटीड सरेंडर वैल्यू, जिसे हम जीएसवी भी कहते हैं। इसके तहत पॉलिसी होल्डर अपनी पॉलिसी के तीन साल पूरे होने के बाद ही सरेंडर कर सकता है, जिसका मतलब है कि तीन साल तक प्रीमियम भरना होगा। अगर आप तीन साल के बाद सरेंडर करते हैं तो पहले साल में चुकाए गए प्रीमियम और एक्सीडेंटल बेनिफिट के लिए चुकाए गए प्रीमियम को छोड़कर सरेंडर वैल्यू के लिए भुगतान किए गए प्रीमियम का करीब तीस फीसदी होगा। इसलिए जितना लेट आप पॉलिसी सरेंडर करेंगे उतनी वैल्यू अधिक हो जाएगी। दूसरा तरीका है स्पेशल सरेंडर वैल्यू का। स्पेशल सरेंडर वैल्यू को हासिल करने के लिए एक फार्मूला को इस्तेमाल किया जाता है। ये फार्मूला है मूल बीमा राशि यानी कि भुगतान किए गए प्रीमियम की संख्या प्लस प्राप्त कुल बोनस, जो कि सरेंडर वैल्यू फैक्टर होता है। तो अब कंफ्यूजन ये होती है कि सरेंडर वैल्यू क्या है। लाइफ इंश्योरेंस के मामले में पूरी अवधि तक चलने से पहले पॉलिसी सरेंडर करने पर आपको प्रीमियम के तौर पर चुकाई गई रकम का कुछ हिस्सा वापस मिल जाता है। इसमें चार्ज काट लिए जाते हैं, इसी रकम को सरेंडर वैल्यू कहा जाता है। LIC पॉलिसी सरेंडर करने पर क्या होता है?
एक बार LIC पॉलिसी सरेंडर कर देने पर आपकी जीवन बीमा सुरक्षा खत्म हो जाती है, क्योंकि LIC पॉलिसी सरेंडर करने के बारे में आपके और बीमा कंपनी के बीच पहले ही करार हो चुका है। आईटी एक्ट के सेक्शन 80 सी के तहत आपको मिलने वाले टैक्स से जो जुड़े बेनिफिट थे वो भी मिलने अब बंद हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के ज़रिए से हमने जाना कि किसी भी LIC पॉलिसी को किस तरह से सरेंडर किया जा सकता है और उसके फ़ायदे और नुकसान क्या हो सकते हैं। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।